मेरा आप सभी को सादर प्रणाम। मैं दीपिका आप सभी का स्वागत करती हूँ आपके अपने चैनल Aapki Baithak में। तो काफी दिनों के बाद कुछ बड़े लेवल के टूर्नामेंट्स दोबारा से अपनी वापसी कर रहे हैं और उन्हीं में से एक टूर्नामेंट की आज हम इस वीडियो में बात करेंगे। तो आज हम बात करने वाले हैं World Weightlifting Championship 2022 की, जो कि बोगोटा कोलंबिया में खेली जाएगी। वहीं बात की जाए तो ये जो चैंपियनशिप है वो काफी ही इंपॉर्टेंट रहने वाली है सभी वेट लिफ्टर्स के लिए, क्योंकि ये वेट लिफ्टिंग के अंदर पहला क्वालिफाइंग इवेंट रहने वाला है फॉर पेरिस 2024 ओलंपिक्स। वहीं बात की जाए भारत की तो टोक्यो ओलंपिक्स की सिल्वर मेडलिस्ट और कॉमनवेल्थ गेम्स की gold medallist Mirabai Chanu four member Indian team को फ्रंट से लीड करती हुई नजर आएंगी। उनके अलावा तीन और वेट लिफ्टर्स हमें इस चैंपियनशिप में इंडिया को रिप्रेजेंट करते हुए नजर आएंगे। सबसे पहले हम Mirabai Chanu की ही बात कर लेते हैं, जिनका कॉमनवेल्थ गेम्स 2022 के बाद से ये पहला इंटरनेशनल टूर्नामेंट रहने वाला है और इस टूर्नामेंट में वो अपनी कैटेगरी यानी कि 49 केजी के अंदर ही कंपीट करती हुई नजर आएंगी। तो काफी नजरें उन पर बनी रहने वाली है इस चैंपियनशिप के अंदर, क्योंकि ऑलरेडी 2017 में वो एक बार वर्ल्ड चैंपियन बन चुकी है। तो उम्मीद रहेगी इंडियन फैंस को खासकर कि दोबारा से हमें 2022 में भी Mirabai Chanu, अ, फिर से वर्ल्ड चैंपियन बनती हुई नजर आए। वहीं बात कर ली जाए बाकी और भारतीय वेट लिफ्टर्स की, जो कि इस चैंपियनशिप में अपनी दावेदारी पेश करते हुए नजर आने वाले हैं, तो कॉमनवेल्थ गेम्स के गोल्ड मेडलिस्ट achintasheuli भी हमें नजर आएंगे कंपीट करते हुए 73 केजी कैटेगरी के अंदर। उनके अलावा कॉमनवेल्थ गेम्स की सिल्वर मेडलिस्ट bindyaranidevi हमें नजर आने वाली है 59 केजी में। और तीसरे, आ, रहने वाले हैं gurdeep singh, जो कि कॉमनवेल्थ गेम्स के ब्रॉन्ज मेडलिस्ट है और वो प्लस 109 केजी कैटेगरी में नजर आएंगे। और चौथी है Mirabai Chanu. तो ये चार वेट लिफ्टर्स रहने वाले हैं इस चैंपियनशिप के अंदर भारत की तरफ से। वहीं बात की जाए तो यूथ ओलंपिक चैंपियन और कॉमनवेल्थ गेम्स 2022 के चैंपियन जेरेमी इस चैंपियनशिप को मिस करते हुए नजर आएंगे, क्योंकि वो अपनी इंजरी से पूरी तरीके से रिकवर नहीं हो पाए हैं। और उनके साथ-साथ संकेत सागर भी इस चैंपियनशिप में नहीं दिखाई देने वाले हैं, क्योंकि कॉमनवेल्थ गेम्स में इन दोनों ही वेट लिफ्टर्स को इंजरी हो गई थी, जिसकी वजह से वो इस चैंपियनशिप को भी मिस करने वाले हैं। वहीं बात की जाए तो ये चैंपियनशिप लाइव टेलीकास्ट इसका किसी भी टीवी चैनल पर या फिर साइट पर नहीं होगा। सिर्फ हम जैसे ही ये चार, क्योंकि भारत की तरफ से ये चार खिलाड़ी दिखाई देने वाले हैं और जैसे भी नतीजे रहेंगे वो लेकर हम आप सभी के साथ जरूर जुड़ेंगे। और वहीं बात करते हैं तो भारत की तरफ से पहला जो इवेंट रहने वाला है वो Mirabai Chanu का रहेगा, जो कि सात दिसंबर को सुबह तीन बजे रहने वाला है। भारतीय समय अनुसार तीन बजे वो मैच, वो इवेंट 49 केजी के अंदर Mirabai Chanu compete करती हुई नजर आएंगी। बाकी इंडिया के जैसे भी रिजल्ट्स रहेंगे, जैसे भी अपडेट्स रहेंगे, वो लेकर हम आप सभी के साथ टाइम टू टाइम जुड़ते रहेंगे। तो होपफुली इंडियन weightlifters की तरफ से हमें इस चैंपियनशिप में काफी फिनोमिनल परफॉर्मेंस देखने को मिले। तो आज की वीडियो में बस इतना ही। बाकी स्पोर्ट्स रिलेटेड अपडेट जानने के लिए चैनल के साथ जरूर जुड़े रहें और इसको जरूर सब्सक्राइब कर दें। So thank you for watching the video.